मौसम की सब्जियों में जो ताजगी, जो स्वाद होता है वो बेमौसम की चीज़ों में कहाँ। इसीलिए आज ताज़ी ताज़ी मेथी दिखी ना तो मैं खरीद लाई और सोचा कि एक मेथी की बढ़िया सी रेसिपी आपके साथ शेयर की जाए। कौन सी? अच्छा, मेथी के साथ मिले ना मुझे ये नए वाले ताज़े ताज़े खुदे आलू भी। अब इनमें भी मैं ये बेबी पोटैटोज को छांट लाई to make my very special वाली aloo methi ki sabji. अच्छा, एंड में ना आपके लिए एक खास बोनस रेसिपी भी है। पाँच मिनट में कैसे बिना घंटों घंटों धूप में सुखाए आप घर पर ही बना सकते हैं कसूरी मेथी भी और इसका मजा ले सकते हैं सारे साल। तो चलिए बनाते हैं फिर aloo methi ki sabji मेरी स्पेशल वाली। तो पहला काम तो हमको ये करना है इस aloo methi ki sabji के लिए कि ये जो बेबी पोटैटोज है ना, इनको बस हल्का सा स्क्रेप कर लेना है। आप चाहें तो किसी तौलिए में या टॉवल में इसे रगड़ के भी साफ कर सकते हैं। The idea is just to remove the skin which is very very thin. इसका छिलका पूरी तरीके से नहीं उतार रहे हैं हम, ये देखिए जस्ट स्क्रेपिंग ऑफ स्लाइटली, ताकि थोड़ा थोड़ा सा जो थिन वाला जो इसका छिलका है ना, the skin should remain. ऐसा करने से जानते क्या होगा, आपके आलू जो हैं वो और क्रिस्प हो जाएंगे। तो ये लीजिए, सारे आलू हमने छील लिए। अब इन आलूओं को पहले अच्छे से पानी से धो लेंगे, इसके बाद हाफ में कट करके रख लेंगे। आलू मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, थोड़ा छिलका इस पे लगा रह गया, that's all right. अब इसमें एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि अगर कोई आलू हल्का सा भी आपको हरा दिखाई देना तो उस आलू को डिस्कार्ड कर दीजिएगा, हरा आलू नहीं खाया जाता है। Potatoes done. अब मेथी को साफ कर लेते हैं। इसकी जो टेंडर लीव्स हैं इन्हें हम अलग निकाल लेंगे और इसे निकालने का एक बहुत आसान तरीका ये है कि you just hold it like this and start breaking it away. इसकी जो टेंडर स्टेम्स हैं वो तो साथ में चली जाएं, कोई परेशानी नहीं, लेकिन जो मोटी स्टेम्स हैं ना ये बिल्कुल नहीं तोड़ते हैं हम, फॉर the simple reason कि इसमें काफ़ी सारी कड़वाहट होती है, इसीलिए इसीलिए इसे मेथी के साग में नहीं लिया जाता है। सारी मेथी तो हमने अब तोड़ ली है, पहले इसे अच्छे से धो लिया जाए। इसके लिए कभी भी इसे आप धो करके पानी मत निकालिए। The correct way of washing any leafy green vegetable is to dunk and lift. Wash this well, rub this well. मेथी में काफ़ी मिट्टी होती है, इसे काटने से पहले ही हमें अच्छे से धो लेना है, क्योंकि अगर आपने मेथी को काटने के बाद धोया ना तो जानते हैं इसके जितने वाटर सॉल्युबल मिनरल्स हैं, जितने वाटर सॉल्युबल विटामिन्स हैं, वो सब निकल जाएंगे। अब इसे अच्छे से स्क्वीज करके आप लिफ्ट करके निकाल लीजिए। तो जैसे मैंने आपसे कहा, कभी भी इसका पानी ऐसे डिस्कार्ड मत कीजिए। ऐसा करने से मिट्टी नीचे की नीचे बैठी रह जाती है और आपकी मेथी में वापस आ जाती है।
अपनी वेजिटेबल्स की कटिंग चॉपिंग कर लेते हैं। तो पहले तो ये पोटैटोज़ को मैं हाफ में कट करके रख लेती हूँ। अगर कोई पोटैटोज़ बहुत बड़े हों तो आप उनको टू की जगह फोर पीसेस में भी कट कर सकते हैं। So cut them into quarters ताकि सारे पोटैटोज़ आपके इक्वल साइज के हो जाएं और जब कुकिंग हो तो सब इकट्ठे कुक हो जाएं। पोटैटोज़ को कट करने के बाद वापस से हमेशा पानी में ही रखेंगे, नहीं तो जानते हैं ना पोटैटोज़ काले पड़ जाएंगे। Potatoes done. अब मेथी को भी पहले हम फाइन चॉप कर लेते हैं। इसके लिए just take small bunches, collect them together, push them to one side और फिर अपने हाथ में इसे अच्छे से रोल करके आप पकड़ के तब इसे चॉप कीजिएगा। तो मेथी भी कट गई, आलू भी कट चुका है। अब ये aloo methi ki sabji में स्पेशल क्या है? अरे वही है जो आप बताने जा रही हूँ आपको। aloo methi ki sabji बनाने के लिए हमें चाहिए लोहे की कढ़ाई। जी हाँ, गांठ बांध लीजिए, लोहे की कढ़ाई में जो aloo methi ki sabji का स्वाद आता है ना, यकीन मानिए और किसी चीज में नहीं आता। सब्जी बनाने के लिए मैं इस्तेमाल करने जा रही हूँ सरसों के तेल का, यानी कि मस्टर्ड ऑयल का। और पहले इस तेल को बहुत अच्छे से मैं गर्म हो जाने दूंगी। तो जब तक मेरा तेल यहाँ गर्म होता है, थोड़ा सा गार्लिक मैं फाइन चॉप कर लेती हूँ। तो I have over here about one tablespoon of chopped garlic. तो नोट कर लीजिए मेरी स्पेशल वाली aloo methi ki sabji में हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो मुझे चाहिए होगा यहाँ पर ऑफ कोर्स मेथी, आलू, ये बारीक कटा हुआ लहसुन या गार्लिक। अगर आप गार्लिक या अनियन का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं तो आप इसकी जगह क्वार्टर टीस्पून हींग का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसी के साथ खड़ी लाल मिर्च, मेथी के दाने और नमक। अब ये देखिए तेल गर्म हो चुका है, इसमें धुआं आने लग गया है। गैस को मैं कर दूंगी बंद और थोड़ी देर के लिए इसे थोड़ा सा ठंडा कर दूंगी। तेल जब थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना, तो सबसे पहले तो मैं इसमें ऐड करूंगी आधा छोटा चम्मच नमक इस तेल को क्लैरिफाई करने के लिए। अब इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच मेथी के दाने। मेथी को थोड़ा सा कलर ले लेने देंगे और ऐड करेंगे ये फाइन चॉप किया हुआ गार्लिक। इसी के साथ तीन से चार होल रेड चिलीज तोड़ करके ऐड कर देंगे। देखिए ये गार्लिक भी गोल्डन हो चुका है, चिलीज भी फ्रेग्रेंट हो गई हैं। अब इसमें पोटैटोज ऐड कर देते हैं। पोटैटोज को तब तक कुक कर लेंगे जब तक कि ये ऑलमोस्ट कुक नहीं हो जाते, और इनको कवर करके हम कुक बिल्कुल नहीं करेंगे। सारी की सारी कुकिंग जो है ओपन कुकिंग होगी ताकि हमारे जो पोटैटोज हैं एकदम क्रिस्प क्रिस्प हो जाएं।
ये देखिए, ये पोटैटोज अब कितना गोल्डन हो चुके हैं, अच्छे से गल भी चुके हैं, साथ ही साथ में काफ़ी क्रिस्प भी हो गए हैं। काट के देखें इसे, अब ये ऑलमोस्ट गल भी चुके हैं। अब इन पोटैटोज में मेथी ऐड करने से पहले डालने जा रही हूं मैं एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट। जानते हैं वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट क्या है? वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है आधा चम्मच बेसन। जी हाँ, सही सुना आपने, आधा चम्मच बेसन, जो इस आलू की सब्जी को एक बहुत ही सोंधा सा, एक बहुत ही अर्थी सा फ्लेवर लेंड करेगा। और अब इसमें ऐड करेंगे ये चॉप की हुई मेथी और इसे भी भून लेंगे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए। अब ये methi ki sabji को भी ना हम ओपन कुक करेंगे, इसको ढक के नहीं पकाएंगे, नहीं तो मेथी बहुत सारा पानी छोड़ देगी और हमारी सब्जी क्रिस्पी और ड्राई बनने की जगह थोड़ी सी लुटपुटी हो जाएगी। तो जब तक ये मेथी यहाँ कुक होती है, आपको वो ट्रिक दिखाती हूँ कैसे आप मेथी से ही घर में बना सकते हैं कसूरी मेथी, वो भी बिना दिनों दिन मेथी को सुखाए, केवल पाँच मिनट में। मेथी की लीव्स को एक बड़ी सी प्लेट में मैं सिंगल लेयर में लगा दूंगी। ये देखिए कुछ ऐसे। ध्यान इस बात का देना है कि बहुत सारी मेथी एक दूसरे के ऊपर हीप अप ना हो जाए। अब इस मेथी को दो मिनट के लिए मैं माइक्रोवेव करूंगी। जी हाँ, सही सुना आपने, I am just going to microwave this for two minutes. Microwave की हीट बहुत डिहाइड्रेटिंग होती है, तो वो करती क्या है, किसी भी वेजिटेबल से उसका सारा पानी सोख लेती है, जिसकी वजह से एक डिहाइड्रेटर का भी काम करता है माइक्रोवेव। दो मिनट बाद जब आप अपनी मेथी को निकालेंगे ना, आप नोटिस करेंगे कि ये काफ़ी सूख गई है और इस तरह से प्लेट पे पूरी चिपक गई है। अब इसे हल्का सा आप टर्न कर दीजिए, just lift this up a bit, ताकि इसके नीचे जितना मॉइस्चर ट्रैप्ड है ना, वो मॉइस्चर भी बाहर निकल आए। और अब फिर दो मिनट के लिए इसे हम माइक्रोवेव कर देंगे ताकि ये थोड़ा सा और ड्राई आउट हो जाए। हम्म, बढ़िया सी मेथी भुनने की अब खुशबू आने लग गई है, लेकिन मेथी अभी क्रिस्प नहीं हुई है, इसीलिए मुझे इसे तीन से चार मिनट के लिए और पका लेना होगा। अच्छा, आपने नोटिस किया होगा कि aloo methi ki sabji में मैंने ना टमाटर डाला है और ना ही मैंने इसमें हल्दी डाली है। जी बिल्कुल सही, किसी भी हरी पत्तेदार सब्जी में मैंने आज तक हल्दी नहीं डाली। शायद एक ऐसी चीज़ जो मैंने अपनी माँ से, अपनी नानी से सीखी है। और टमाटर का स्वाद मेथी के साथ, स्पेशली फ्रेश मेथी के साथ उतना अच्छा नहीं आता है, इसीलिए बिना प्याज के, बिना टमाटर के आप ये सब्जी बना के देखिएगा।
अब ये देखिए, ये मेथी तो और सूख गई। Look at this, धीरे धीरे अब ये क्रिस्प होने लग गई है। कुल चार मिनट हो चुके हैं। अब एक मिनट के लिए मैं इसे फिर से माइक्रोवेव कर लूंगी। कहा था ना आपसे, केवल पाँच मिनट लगेंगे पाँच दिन के काम को करने के लिए। Final one minute over. अब ये देखिए मेरी मेथी कितनी क्रिस्प हो गई है। सुनाई दे रहा है आपको? देखा आपने कैसे पाँच मिनट के अंदर हमने मेथी को डिहाइड्रेट करके सुखा करके भी रख लिया और इसकी खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है। आप थोड़ा थोड़ा करके ये सारी मेथी को सुखा करके रख लीजिए और जब मन करे तब आप मेथी का इस्तेमाल कीजिए। घर की मेथी जिसे आपने घर में ही बिल्कुल हाइजीनिक तरीके से सुखाया है, और आप देखिए इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। जानते हैं ये aloo methi ki sabji मैं इस लोहे की कढ़ाई में ही क्यों बना रही हूँ? ऐसा करने से लोहे के जो तत्व हैं आपकी सब्जी के साथ इसमें मिक्स हो जाते हैं। ऐसा करने से आप अपनी डाइट में जो आयरन की जो कमी है उसे थोड़ा सा पूरा भी कर सकते हैं। तो ये ताज़ी methi ki sabji हो या ये कसूरी methi ki sabji, aloo methi ki sabji जब भी बनाइएगा उसे लोहे की कढ़ाई में ही बनाइएगा। और जैसे मैंने आपको बताया, लहसुन या लहसुन की जगह हींग, मेथी दाना और उसके साथ साथ लाल मिर्च का तड़का दे के बनाइएगा। और हाँ, उसमें मेरा वो सीक्रेट वाला इंग्रेडिएंट डालना बिल्कुल मत भूलिएगा।